इस समय हमारे साथ डॉक्टर आर्बी उपाध्याय वरिश पत्रकार जुड़ गए हैं और डॉक्टर सुनील कौशिक वरिश पत्रकार जुड़े हुए हैं इस चर्चा में शामिल होने के लिए उपाध्या जी पहला सवाल वेरा आपसे ही होगा रामपूर और आजमगर यह दोनों ऐसी सीटे हैं जहां पर कांटे की टकर थी बीजेपी और समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों में लेकिन जैसे ही सीथ बीजेपी के खाती में जाती है एकदम आंक्रा पलट जाता है देखे डेफिनेटली काजब यह दोनों सीटे समाजवादी पार्टी का गड़ थी और जो जाती है समीकरण है जाती है समीकरण भी कहने कहीं समाजवादी पार्टी के पक्ष में थे जो उनका M.I. Factor है वो MI Factor भी कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है और उसी के बल पर समाजवादी पार्टी को ये उम्मीद थी कि दोर्म सीटे समाजवादी पार्टी जीतेगी ओवर कॉन्फिडेंस का आलम ये था काजर कि अखलेस यादव प्रचार में गए ही और मैं बार बार कई चैनलों पर मैंने कहा कि बीजेपी हर चुनाब को सिद्धत के साथ लड़ती है छोट से छोटा चुनाब बड़े से बड़ा चुनाब उसका बेनिफिट उसको मिलता है जहां योगी आदितिना सवाब पर सभा कर रहे थे जन सभा कर रहे थे वहां अखलेस जी नजर नहीं आ रहे थे तो मैंने तभी कहा था कई चैनलों पर मैंने कहा कि इसका नुक्सान समाजवादी पार्टी को उठाना पड़ेगा और दूस परिणाम देखिए कि दोनों गड़ धेते गुए नजर आ रहे हैं क्योंकि जो एमबाई फेक्ट पर सादे कि आजम गड़ में बड़ा किलियर था गुडव जमाली को जब से उता रा बीसपी में तो देख रहाता भी गुडव जमाली मुस्लिम समाज के काफी वोट ले जाएंगे जिसका सीधा सीधा नुक्सान समाजवादी को हो पिछ्ली बार जब इलेक्टिन लड़ा गया था तो समाजवादी पार्टी और बीयसपी एक साथ थे, BSP उतनाव नहीं लड़ती है, लेकिन BSP ने कहीं डेट उता रहा, तो उसी दिन दिख गया था, कि आजमगर की सीख, अब समाजवादी पारिटी के लिए तुरक्षे पूरी, और जिस तरीके से निरववाजी का जो प्रचार करने का तरीका रहा, आक्राम था, ब बहुत सारे से लिवटी का जमाबाड़ा देखने को मिला था, और निरववाज उसी बोट बैंक को तार्गेट कर रहे थे, जो समाजवादी पार्टी का M-by-factor है, तो मुस्लिम बोट भी बटा, यादव बोट भी निरववाजी को मिला, पुलस हिंदू बोट मिला, तो ए एक अच्छी जीत वहाँ पर दर्ज की है, और इसलिए बीजेपी का मनोवल उत्सा बढ़ा हुआ है, मानी योगी आज इतनाती में कह दिया, कि भी 2024 में, 80 में से 80 सारी सीटे हैं हमारी, जी, तो देखिए ये तो 2024 का वक्त बताएगा, देखना होगा क्या होता है, सुनील कौ आप से समझेंगे, क्योंकि आमादमी पार्ti को पूरा भरोसा था, कि सरकार बन गई है, तो हम संगरूर सीट को भी चीत लेंगे, लेकि संगरूर सीट फिसल गई है, आमादमी पार्टी के हाथों से, कारण उसके बहुत सारे बताए जा रहे हैं, और कहा ये भी जा रहा है क कि भगवंत मान मुख्य मंत्री है लेकिन उस गढ़ को नहीं बचा सके जो कि उनका गढ़ माना जाता है पंजाम में आप पैट्टे की सरकार बनने के बाद ये पंजाब की जनतार में संदेश के चला गया कि वहां की सरकार मान साब नहीं चला रहे हैं कहीं दिल्ली से चल रहे जब सरकार बनती है तो सबसे पहले जिंबेदारी बनती है कि अपने अचारियों कैसे चीप सेक्टी को डिजी को एडिजी को कैसे विबस्तित किया जाए कैसे अपनी एकीम तयाद की जाए उसको भी समझने में मान साब को बहुत समें हैं उसरी आप देखेंगे कि तमाम ऐस सब्सक्राइब कर देखेंगे जो संगरूर की सीट है जिसके चुनाब लड़ा गया एक जनता नहीं संदेश देतिया पंजाब सरकार एसे सरकार से लेकि तो नश्यत दोर से वो सरकार की ठीक नहीं रहेगा जब से सिद्धु मुसे वाला हर्त्या कांड हुआ है तब से लेकर आज का जो माहूल वहां पर देखने को मिल रहा है उससे यही है कि वहां की जनता में आक्रोश था आमादमी पार्टी के खिलाफ और कहीं ना कहीं वो जो घटना क्रम हुआ उसको इससे रेलेट किया जा सकता है और उसी का नुखसान आज आमादमी पार्टी को हो रहा है मूसे वाला हत्या कांड हुआ वह मेडिया में बहुत ज़्यादा आगा इसके में आपको लग रहा है कि प्रकण बहुत ज़्यादा था लेकिन मूसे वाला की से पहले भी लव साथ ऐसी हत्या हुई जहाँ पंजाब की जनता में जनाकोस और देजिसे था मूसे वाला पुड़ा राधिनी दिसमें गुई और इस तरीके से प्वालिटिकल बेरियर पीचे था तकाल उससे पहले तो बी आई पीज की सुरच्छा आई गई तो उससे पहले भी आपने देखा जो रेत मापियां वहां पे हैं उनका किस तरीके से माहौल वहां के कि आप पाटी ने कुई एक बहुत बड़ा हैसरा लिया हो जिससे नसा मुक्ति की तरफ पंजाब बढ़ रहा हो दूसरा आपने देखा हो है कि जब बॉर्डर की बच्छा को लेकर बीच से पधास को मुतर किया गया था तब पंजाब सरकार में नहीं थे जब कांग्रिस की सबस्ती है दूसरा ये एक संदेश है जहां प्लालायत है जिस प्रदेश में आपने इस्ति है इस्ति है दूसरा एक और में सोटा सका गाजत जहां दिल्ली में बारवार केजरी सब्कार को मांग रहे थे पुलिस हमारे हवाले की जाए तुक्तु सदार रखे पंजाम में यह देख गया तुहां की जंतान है कि पुलिस भी आपको देदी गई तब भी आप लिश्टेट को ठीक सदी सवाल हुँए ठीक उपाद्याई जी आपसे मेरे दो सवाल हूंगे कCloud के यूपी को लेकर भी और दिल्ली को लेकर भी क्यांकि यूपी में तो देखा है जा रहा है की बीजेपी की बल्ले बल्ले हो गई सवालों ही सीट उप该 और कब्स है लेकिन वहीं यहां दिली कि सथ tv देखे तो यहां पर जो बात आपकर रहे हैं, वो सीट पहले थे, आमादू पार्टी के पास थी, और जहां तक दिल्ली का प्रस्न है, दिल्ली में जो चबी है, आम जन्ता के भीजेपी की ठीक नहीं है, उसी का परिणाम है, आप देखेंगे कि नगर नेगम के चुनाव को ठाला गया है, क्यों नगर नेगम में जो ब्रिष्टाचार था, उसे आम जन्ता बहुत आहत थी, हर लेंडर पर पैसे लिये जाते थे, तो जहां भी जितने भी ब्रिष्टाचार की जो पराकास्था होती है, वो जन्ता उसे रूभरू हो रही, तो एक अच्छा कदम उठाया के भी ठीक है, भंग कर दिये गए नेगम, और वहां पर तीनों नेगमों को एक करके एक ब्रिष्टा दी गई है, जिससे कम से कम जो पारसत लूट मार मचा रहे थे, जो ब्रिष्टाचार को बढ़ावा दे रहे थे, उसके बाद बीजेपी की छबी में भी सुधार आएगा, अभी बहु तो आम आदमी से जो आम जनता है, देखिए एक दिल्ली मॉडल पेस किया आम आदमी, कि फिरी विजली, फिरी पानी, फिरी डिटी सी में ट्रेवल कर रहे हैं, महिलाएं, प्रेक्टिकली हो रहा है, और वो मैसेज पूरे देश में जा रहा है, जिसके दम पर पंजाब दीत प्रेटा बिल्कूल, लेकिन कास बीजेपी के पास, उस तरह का कोई किसी भी स्टेट का मोडल नहीं जिससे यह कहा जा सके कि बिल्ली मॉडल पुछना है, और तुछने हम्ध कर लेंदेक हो इस तरह कि रुट्वाके चला रहे हैं, तो अगर हम सत्था में आते हैं, तो हम इ करना पड़ेगा अब मेरी आमदनी 5000 और 6000 का बिल आएगा तो मैं कहां से भरूंगा तो जनता उन सब चीजों से आहत्थी और एक बिकल्प आमादीम पार्टी को मिला जो चुना हुआ और उसकी को समझते हुए आमादीम पार्टी में सिक्षा के छेत्र में स्वास्त के छेत्र में अच्छे कदम उठाए हैं जो आम जनता महसूस करती है और दूसरे स्टेट के जो लोग रहते हैं वो अपने स्टेट में जाकर बताते हैं कि भी दिल्ली में सरकारी स्कूल सुधर गए हैं दवा मिल जाती है मौला क्लिनिक का बदोवस्त है कहीं दूर नहीं जाना है जब कि किसी भी स्टेट में गाउं डेवल तक भी एक डॉक्टर की या छोपीशी डिस्परंटरी की दिवस्ता किसी भी प्रदेश नहीं की है यह बात अलग है कि जहां संग्रूर में आप देखेंगे कि जो पंजाब में बांसाब की जो सीट थी जो उन्होंने छोड़ी जो उस सीट पहार गए पंजाब में एक मैसिज गया है जनता के बीच में बश्टाचार जीरो टॉट्रोलेंस की बात थी लेकिन उनी के मंत्री बश्टाचार में लेप पाई जाते हैं उन्हें जेल बेजा जाता है तो वो ध्वस्त हो गया बाइदा कि हम बश्टाचार तो वो हत्या में भी कही न कहीं सिद्धूमुसे वाले की हत्या से मैसेज़नता के बीच में गया कि यह सुरक्षण outtaो कि इसके दुस्पर ना जिद्दू मुसेवाली के हत्या के रूप में देखने को मिले हैं जनता से जुड़े हूं बिलकुल सुरील कौशिक जी लास्ट रियक्शन आपका समाजवादी पार्टी की हार के कारणों को लेकार क्योंकि आजम खान की छवी कैसी है जेल में अब तक थे और प्रचार के लिए बाहर आए उनकी छवी कैसी है पूरे देश में सबको पता है उसके बाद भी अखिलेश यादब ने आजम खान को कमान सौपी है प्रचार करने के लिए अखिलेश यादब खुद नहीं निकले और आजम खान को कमान सौपी और जो प्रत्याशी हा समाजबादी पाइटी के एक रणी थी ती इस तरीके से जेल में रेकर के अखलेश यादब को चिलेंज किया गया अखलेश यादब ने बना कर दिया उसके बाद सिप्पाल यादब और कांग्रिस के परश्डिताओं से मुराकाब कुटी है और फिर जब जेल से शूट के आत तीर से तो निशानों दो दो निशाने वाला काम किया जिस तरीके से दवाब अखलेश यादब पर बनाया जा रहा था इस तरिकेट कोलने का वजब आदम खांके नजदीक कारकप्ता यह कहते है कि हमारे पस्पीनि में बदू अखलेश यादब को आती है और उसके बाबद पर कुलाडी मारी है जान बूझक पैरों पर कुलाडी नहीं कह सकते है कि बभिश की रनीती को देखते हुगे यह चाहरों में बहुत सारी बात तक नहीं जाती है आपने देखा हुआ कि अखलेश यादब का जाना नहीं पीजेश समानबादी पाटिकर को बरस्ट नेता वि बिल्कुल और अखिलेश यादब को ये पता था कि ये हो सकता है बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जोड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो आज के जो नतीजे आए हैं रामपूर और आजसमगर्ण में बीजेपी का कब्जा और वहीं संगरूर सीट की ब बात करें तो वहां पर शिरुमणी अकाले दल की जीत हुई है बहुत बहुत शुक्रिया आपका फिलहार इतना ही आप देखते रहिए नैटवर्क 10 जय हिंद